हें गाई!! वेलकम तू मैं यूटूप चैनल ! इसका नाम है युनिक फैक्ट इस चैनल पैपको युनिक युनिक यानि किअलग अलग फैक्ट जाने को मिलेंदे आपको ऐसे इंट्रेस्टिंग फैक्स जाने का सोख है तो इस चैनल को चल्दी से सब्सक्राइब किजिए और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि मेरी वीडियो में आपको सबसे पहले इस वीडियो में मैं आपको 7 facts about our brand यानि की दिमाग के बारे में साथ इंट्रेस्टिंग बाते बताने वाला हूँ दिमाग के अंदर की बाते करते ही हमारे ख्याल में वेक्सेन मार का जाते हैं चलो बिना कोई देरी की ये वीडियो शुरू करते हैं लेट्स गो मरवन जबम जाग रहे होते हैं या कुछ सोच रहे होते हैं या फिर निंद्रावस्था में नहीं होते हैं तब हमारा दिमाग 10-23 वाट की बिजली फेदा करता है ये बिजली बहुत ज्यादा होती है बिजली इतनी ज्यादा होती है कि इतनी बिजली से हमें एक बलपी जला सकते है तू, मनुष्य के दिमाग की एक आसर येकी बाद ये है कि हमारे दिमाग में दर्द नाम की कोई नस ही नहीं होती है इसलिए हमारा मनुस्य दिमाग, दिमाग में कोई दर्द की नसना होने के कारण दर्द में सूस करता ही नहीं है। हमारा दिमाग पानी का दर्या है यानि कि हमारा दिमाग भरफूर पानी युखत होता है और ये कहा जाता है कि हमारा दिमाग 75% तक पानी से बना हुआ होता है और सामान्य मनुष्य के उम्र चन्म से बढ़कर 5 साल तक होती है यानि कि कोई बालक 5 साल के उम्र तक पहुता है तब तक उसका दिमाग अलग अलग एक्टिविटी के कारण 95% तक बढ़ता है जब मनुस्य की उम्रह 18 साल हो जाती है तब तक उसका दिमाग पूरी तरह ग्रोध करता है और इस उम्रह तक उसका दिमाग 100% तक बढ़ जाता है और बाद में दिमाग विक्षित होना बंद हो जाता है बर पांट हम सबको पता है कि हमारा दिमाग दो हिस्सों में बटा हुआ होता है वैसे तो हम कई दिमागी सरदरी को बार में सुन चुके और जान पी चुके लेकिन क्या आपको पता है सरदरी से हमारा आदा दिमाग अटाया भी जा सकता है और आदा दिमाग अटाने से हमारी लियादों पर कोई भी उसर भी नहीं पड़ता है नमबर सिक्स जब आपको सोच रहे होते हैं या कुछ एक्टिविटी कर रहे होते हैं या फिर किसी का चेहरा गोर से देख रहे होते हैं तो वह मारे दिमाग का दाया यानि कि राइट ब्रेंड यूज होता है नमबर साथ यह नोखा फेक्स यह है कि आपका राइट साइड का ब्रेंड आपकी बोड़ी की लेप साइड को जबकि आपका लेप साइड का ब्रेंड आपके बोड़ी की राइट साइड को कंट्रोल करता है आपको कौन से फेक्स के बारे में जानकर आचर यह हुआ एक कॉमे और मज़ेदार फेक्ष लेकर तब तक के लिए अलविदा